पहले दिवाली सेलिब्रेशन और फिर उसके बाद कनाडा में हिंदू मंदिर पर हमला। दुनिया सवाल पूछ रही है कि ट्रूडो की ये कैसी पॉलिटिक्स है। दरअसल एक के बाद एक कई खालिस्तानियों की ओर से हमले किए जा रहे हैं हिंदू संगठनों पर, उनके धार्मिक स्थलों पर। खालिस्तानियों ने कनाडा में एक बार फिर से हिंदू मंदिर को निशाना बनाया है। खालिस्तानियों ने उन लोगों को भी नहीं छोड़ा जो वहां पूजा करने के लिए आए हुए थे। खालिस्तानियों की ओर से ये नापाक हरकत एक बार फिर देखने को मिली कनाडा के ब्रैम्पटन में, जहां हिंदू सभा मंदिर में बड़ी तादाद में श्रद्धालु जुटे हुए थे। हालांकि कनाडा के प्रधानमंत्री जस्टिन ट्रूडो ने सोमवार को मंदिर में हिंदू भक्तों पर हुए हमले की निंदा की और इससे पहले भी जब ऐसी ही घटना होती रही तो सवाल ट्रूडो से ही पूछे जाते रहे। वैसे इससे पहले खुद ट्रूडो ने दीपावली सेलिब्रेशन में हिस्सा लिया था और इसीलिए भी सवाल उठ रहा है कि क्या सिर्फ निंदा ही की जाएगी या फिर कार्रवाई भी होगी, क्योंकि कनाडा में आए दिन हिंदुओं को निशाना बनाया जा रहा है, मंदिरों को भी खूब निशाना बनाया जा रहा है, तोड़फोड़ की जा रही है। ताज़ा वीडियो भी उसके सामने आए हैं और इसने अलग-अलग तरीके से दीवारों पर अपशब्द भी लिखे जा रहे हैं, उन मंदिरों में जाकर भीतर तोड़फोड़ भी की जा रही है। हालांकि जो ताज़ा घटना हुई है इसके बाद ट्रूडो ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर अपना संदेश लिखा कि ब्रैम्पटन में हिंदू मंदिर में आज हुई हिंसा की निंदा की जाती है, ये घटना अस्वीकार्य है। हर कनाडाई को अपने धर्म का स्वतंत्र और सुरक्षित तरीके से पालन करने का पूरा अधिकार है। उन्होंने समुदाय की सुरक्षा और इस घटना की जांच के लिए तुरंत कार्रवाई करने की भी बात कही। इसके लिए पुलिस को धन्यवाद भी दिया कि जिस तरह से तुरंत एक्शन लिया गया। लेकिन इस पूरी घटना का वीडियो भी सामने आया है। कनाडा के एक सांसद सहित कई ऐसे और लोगों ने भी इस पूरी घटना की निंदा की है और कई और ऐसे वीडियो इसी घटना के सामने भी आए हैं, जिसमें कि साफ दिखाई दिया कई लोग मंदिर के बाहर श्रद्धालुओं पर लाठियों से हमला करते हुए देखे गए हैं। हाथ में उनके खालिस्तान का झंडा है, वो नारे लगाते हुए उन लोगों पर हमला करने लगते हैं जो भीतर मंदिर में पूजा अर्चना के लिए आए हुए थे। मंदिर में तोड़फोड़ की जाती है, एक कहीं पर लगा तिरंगा झंडा भी उतार लिया जाता है। खालिस्तानी अपने हाथ से वो तिरंगा लिए हुए दबाते हुए दिखाई देता है, जबकि खालिस्तान का झंडा बुलंद करते और उसी लाठी से उन हिंदू श्रद्धालुओं को पीटते भी इस वीडियो में दिखाई देता है। और उसके बाद से इस पूरे इलाके में ब्रैम्पटन के तनाव का माहौल है। इसके कारण कनाडाई पुलिस को भी बड़ी संख्या में यहाँ पर तैनात करना पड़ा है। पील क्षेत्रीय पुलिस ने भी इस तरह की कार्रवाई को लेकर के सख्त एक्शन की बात कही है। ऐसे में संयम बरतने का आग्रह सबसे पहले लोगों से किया गया। कई लोगों को कहा गया कि शांति और सुरक्षित तरीके से विरोध करने के अधिकार का सम्मान करते हैं, लेकिन हिंसा और आपराधिक कृत्यों को बर्दाश्त नहीं किया जाएगा।
जोर देकर ये बात कही गई कि इस तरह की घटनाओं में शामिल जो भी लोग हैं उन पर सख्त कार्रवाई होगी, गिरफ्तार किया जाएगा। जो ताज़ा मामला आया जिसका वीडियो भी आप देख रहे हैं, इसमें तीन लोगों को हिरासत में ज़रूर लिया गया है, लेकिन उम्मीद की जा रही है कि ऐसे लोगों पर सख्त कार्रवाई हो ताकि भविष्य में इस तरह की हरकतें रुके। भारतीय मूल के कनाडाई सांसद चंद्र आर्य ने भी इस घटना की निंदा की है। कहा कि खालिस्तानी चरमपंथियों ने लाल रेखा पार कर ली है। सांसद ने घटना का वीडियो भी ट्वीट किया है। कहा कि कनाडाई खालिस्तानी चरमपंथियों ने आज एक लाल रेखा को पार कर लिया है। ब्रैम्पटन में हिंदू महासभा मंदिर के परिसर के अंदर हिंदू कनाडाई भक्तों पर खालिस्तानियों की ओर से हमला किया गया है। कनाडा में खालिस्तानी हिंसक चरमपंथी कितना गहराई से अब ये बेशर्म हो चुके हैं, ये उसकी भी बानगी है। चंद्र आर्य के अलावा भी और कई ऐसे नेता हैं ब्रैम्पटन में जो हिंदू मंदिर में श्रद्धालुओं पर हुए हमले की निंदा करते दिखाई दे रहे हैं। हालांकि इससे पहले लगातार हिंदू मंदिर पर हमले होते रहे हैं और इसके बाद अब प्रधानमंत्री जस्टिन ट्रूडो की राजनीति पर भी सवाल खड़े होने लगे हैं, क्योंकि वो वहाँ बड़ी तादाद में मौजूद भारतीय मूल के लोगों का वोट तो चाहते हैं, लेकिन हिंदुओं पर इस तरह का अत्याचार और खालिस्तानों को इतनी बड़ी छूट पर अब सवाल का जवाब भी नहीं दे रहे। जब दीपावली का सेलिब्रेशन हुआ तो भी उसमें हिस्सा लेते ज़रूर दिखाई दिए, लेकिन जब उन्हीं भारतीयों और हिंदू समाज के लोगों पर हमला हो रहा है, खालिस्तानी वहां पर मारपीट कर रहे हैं, हिंसक वारदातों को अंजाम दे रहे हैं, तो ऐसे में जस्टिन ट्रूडो मौन नज़र आते हैं। सवाल ये किया जा रहा है कि क्या महज वोट के लिए वो ऐसा कर रहे हैं, क्योंकि आरोप उन पर ये भी लगे कि जितनी बड़ी फंडिंग उनको मिलती है इससे लेकर के वो मौन धारण कर लेते हैं, और क्या वाकई ये हकीकत है? इसे लेकर जस्टिन ट्रूडो अब सवालों के घेरे में हैं। इस बेहद अहम अंतर्राष्ट्रीय खबर पर अपनी राय हमें कमेंट्स करके ज़रूर बताएं।